जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। कल जब भारत में सवेरा हुआ तो खबर ये पता चली कि भैया golden globe में Rrr के नाटू नाटू सॉन्ग ने अवार्ड जीत लिया है। ऑब्वियस सी बात है, ये खबर हर एक भारतीय के लिए गर्व वाली खबर थी, हर कोई उसके हर कोई उसके ऊपर गर्व करना चाहता था। लेकिन क्या होता है, जब भी कोई ऐसी खबर निकलकर सामने आती है तो कंट्रोवर्सी उसके आगे पीछे चलती ही रहती है, और ऐसा हुआ भी। अब इसके ऊपर भी कंट्रोवर्सी हो गई है। क्या कंट्रोवर्सी हुई है ये इस बारे में भी हम लोग बात करने वाले हैं। और सबसे बड़ी बात, इसमें Adnan Sami का भी नाम आया है। दरअसल Adnan Sami जी ने जिस तरीके से आंध्र प्रदेश के सीएम को यहाँ पर पॉइंट आउट किया है, तेलुगु सिनेमा की बात करने को लेकर, भारतीयता को लेकर, उसी के ऊपर पूरा विवाद छिड़ा हुआ। तो जान लेते हैं क्या कुछ हुआ इस पूरे मामले में। Rrr के गाने नाटू नाटू को प्रतिष्ठित golden globe अवार्ड से नवाजा गया है। इस मौके पर आंध्र प्रदेश के cm jagan mohan reddy के एक ट्वीट पर विवाद हो चुका है। दरअसल Rrr के मेकर्स को बधाई देते हुए उन्होंने लिखा था कि तेलुगु झंडा बुलंदी पर उड़ रहा है। ये बात सिंगर Adnan Sami को नागवार गुजरी। उन्होंने jagan mohan reddy के ट्वीट पर रिएक्ट करते हुए लिखा है कि ये अलगाववादी सोच अच्छी नहीं है, हम पहले भारतीय हैं, इसलिए आप अपने आप को देश से अलग ना रखें। jagan mohan reddy ने Rrr के मेकर्स को बधाई देते हुए लिखा था कि तेलुगु झंडा बुलंदी पर उड़ रहा है, पूरे आंध्र प्रदेश की तरफ से मैं फिल्म के सभी सदस्यों को बधाई देता हूं, हमें आप सभी पर काफ़ी ज़्यादा गर्व है। इस ट्वीट के जवाब में अदनान ने लिखा कि तेलुगु झंडे का क्या मतलब होता है, क्या आप भारतीय झंडे के बारे में बात कर रहे हैं? हम पहले एक भारतीय हैं, इसलिए अपने आप को देश से अलग मत रखिए, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तो बिल्कुल भी नहीं। हम सभी एक देश के निवासी हैं, ये अलगाववादी सोच सही नहीं है। ये किस कदर खतरनाक है ये हम उन्नीस सौ सैंतालीस में ऑलरेडी देख चुके हैं। एस एस राजमौली की फिल्म Rrr ने ग्यारह जनवरी को अमेरिका में चल रहे golden globe अवार्ड्स में उपलब्धि हासिल करी। Rrr के गाने नाटू नाटू ने बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग अवार्ड जीता है। इस मौके पर पीएम मोदी, अमिताभ बच्चन और शाहरुख खान समेत कई बड़ी-बड़ी हस्तियों ने फिल्म के मेकर्स और इससे जुड़े सदस्यों को मुबारकबाद दी। पीएम मोदी ने अपने सोशल मीडिया पोस्ट पर लिखा कि ये भारतीय सिनेमा के लिए एक ऐतिहासिक क्षण है। सिंगिंग की दुनिया में Adnan Sami का एक बड़ा नाम है। लंदन में पले बड़े Adnan Sami के लिए पिता अरशद सामी खान पाकिस्तानी एयरफोर्स में पायलट थे। दो हज़ार पंद्रह में उन्होंने भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन दिया था। दो हज़ार सोलह में भारत सरकार ने उन्हें नागरिकता दे दी। अदनान सिंगर होने के साथ साथ म्यूजिशियन, म्यूजिक कंपोजर और पियानिस्ट भी हैं। हिंदी और साउथ मूवीज़ के लिए इंडियन और वेस्टर्न म्यूजिक कंपोज करते हैं। उन्हें आठ नवंबर दो हज़ार इक्कीस को देश का चौथा सर्वोच्च पुरस्कार पद्मश्री से भी नवाजा गया था। उन्होंने लिफ्ट करा दे, माहिया भर दे झोली मेरी जैसे कई सारे मशहूर गाने भी गाए हैं। लेकिन यहाँ पर ये विवाद कहीं ना कहीं उनको काफ़ी ज़्यादा भारी पड़ रहा है। दरअसल ये एक अलगाववादी सोच है जिसको कि लेकर चर्चाएं हमारे देश में चलती ही रहती हैं। ये कोई आज की चर्चा नहीं है। पंजाब में भी हम देख ही रहे हैं किस तरह के हालात इस समय बन चुके हैं खालिस्तान को लेकर, और इस तरीके से किसी एक प्रदेश के बारे में इससे बात करना कहीं ना कहीं वो थोड़ा सा भारी ज़रूर दिखता है। आंध्र प्रदेश के सीएम ने इसके ऊपर ये भी कहा था कि भाई वो तो मतलब सीधे तौर पर एक कलेक्टिव एफर्ट की बात कर रहे थे, और क्योंकि वहाँ पर तेलुगु सिनेमा से ज़्यादातर लोग जुड़े हुए हैं इसलिए उन्होंने तेलुगु झंडे की बात करी थी।
Adnan Sami वैसे भी अक्सर विवादों में आते ही रहते हैं और लोग उनके पाकिस्तानी होने के ऊपर उनके ऊपर तंज भी कसते रहते हैं, लेकिन ऐसे मौके पर झंडे को लेकर इतना विवाद करना कहाँ तक सही है, ये आप लोग मुझे बताइए। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।